हेलो और नमस्कार दोस्तों स्वाइगा थे आप सभी का एक बार फिर से जी हाँ दोस्तों आज हम बात करने बाले हैं सन 2001 में रेलिज हुई तीन सबसे बड़ी ब्लोगबस्टर फिलिम के बारे में जिसमें मितुन चगरवति साहाब की बगवत एक जंग सनिदोवाल सर के गद किसी फिलिम ने की थी बॉक्स ओपिस पर सबसे दे कलेक्शन और किसने मायरी थी बॉक्स ओपिस पर पाजी तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं सनिदोवाल सर की गदर एक पेम कथा फिलिम के बारे में 15 जुन 2001 में रिलिज हुई थी रोमांटिक एक्शन रामा फिलिम गदर एक पेम कथा जिसे डायेट के था अनिल सर्मा ने और पडूस किया था नितिन केनी ने इस फिल्म में सनिदोवाल अमिशा पटिल और अमरेश पूरी ने एहम भूमिकानी भाई थी और इस फिल्म की कहानी को लिखा था सक्तिमान तलबार ने और मीजुक दिया था उत्तम सिंग ने और वही अगर बात करें इस फिल्म के बजेट और बॉक्स अबस कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों इस फिल्म को बनबानी के लिए उस समय पर करिब 19 कड़ो रूपिया का खर्च आया था और इस फिल्म ने बॉक्स अब इंडिया पर 77 कड़ोर और पूरे वॉल मेसेज 124 कड़ोर रूपिया का कारोबार किया था और उनकी ये फिल्म बॉक्स अब इस पर ओल टाइम ब्लॉक्बास्टर शाबित हुए थी तो चली दोस्तों बात करते हैं मिथुन चक्रबति सहाब की फिल्म बगबत एक जंग के इस फिल्म में हमें मिथुन चक्रबति अधित्या पंचोली मोहन जोसी रितिका शिंग और दीपाक शिर कर नजर आए थे और इस फिल्म को डाइट किया था दीपाक पवार ने तो पडूस भी नहीं किया था और बजर था इस फिल्म का तेक्रिवन साथ कड़ोर और इस फिल बात करते हैं अमिर खान की लगान फिल्म के पारे में 15 जून 2001 मेर रिलिज हुई थी मुजिकल स्पूर्ट ड्रामा फिल्म लगान और इस फिल्म को डाइट किया था आशुतास गवर अप्रूस किया था अमिर खान और इस फिल्म में हमें अमिर खान ग्रेशी सिंग रैचल शेली और एसपल सर्मा और पॉल ब्लाक थ्रोन ने अहम भूमिका निभाई थी और बजट था इस फिल्म का त्यक्रिबंग 24 कड़ों जिसने बॉक्स ओफिस इंडिया पर 35 कड़ों और पूरे वाल में से 65 कड़ों रुपय के कारोवर किया था और ये फ अजरी में से 65 कड़ों जिसक ताना ओ।